नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, नवीन कुमार पर हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें लोगों ने कमेंट करके ये कहा था कि सर आप जब किसी का वीडियो बनाइए तो उसका जो बयान है वो मत सुनाए करिए। तो मैं सोच में पड़ गया, मैंने सोचा आप लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं, क्या मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए दोस्तों, जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूं तो मैं सबूत के तौर पर उसका बयान आपको ज़रूर सुनाता हूं, जिससे आपको लगे कि ये चीज़ें हो रही हैं। मैं यहाँ पर आकर हवा हवाई बातें आपसे नहीं करना चाहता, इसीलिए मैं विशेष वीडियो आपको दिखा देता हूँ। अब चाहे कोई अच्छाई करे, चाहे कोई आलोचना करे, समीक्षा करे, लेकिन दोस्तों मेरी ये जिम्मेदारी है कि जो कुछ हो रहा है वो मैं आप तक पहुंचाऊं। अब एक ऐसी खबर दोस्तों मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं जिस पर शायद ही आपको यकीन हो। दोस्तों, सपा-बसपा के विलय की बात इस समय सोशल मीडिया में छाई हुई है और ये बात शुरू कहां से हुई है, पहले इसे समझिए। सबसे पहले आप इनको देखिए, ये हैं लक्ष्मण यादव जी, जो प्रोफेसर हैं और समाजवाद विचारधारा से प्रेरित हैं। हालांकि वो तमाम महापुरुषों को मानने की बात करते हैं कि भाई हम तो अंबेडकर जी को भी मानते हैं, लोहिया जी को भी मानते हैं, कांशीराम जी को मानते हैं, फूले पेरियार सबको मानते हैं। लेकिन दोस्तों, लक्ष्मण यादव जी का एक बयान इस समय सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है। सबसे पहले उनके बयान से मैं आपको अवगत कराना चाहता हूं। इनका ये ट्वीट देखिए, समाजवाद और अंबेडकरवाद को मिलाने का वक्त आ गया है। इतना लिखते ही दोस्तों बवाल मच गया। सबसे पहले दोस्तों इसका मतलब समझिए। यहां समाजवाद का मतलब समाजवादी पार्टी से है और अंबेडकरवाद का मतलब निकाला जा रहा है बसपा से। अब दोनों के मिलाने का वक्त आ गया है। दोस्तों इसके दो अर्थ निकाले जा रहे हैं, एक तो गठबंधन का और एक विलय करने का, समाहित करने का। लेकिन ज्यादातर लोग लक्ष्मण यादव के इस बयान को विलय के तौर पर देख रहे हैं और इसको लेकर दोस्तों सोशल मीडिया में खास तौर से जंग छिड़ गई है। दोस्तों लक्ष्मण यादव के इस बयान के बाद तमाम लोगों की, देश के कोने-कोने से लोगों की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। कुछ प्रतिक्रियाएं मैं आपके सामने भी रखना चाहता हूं। प्रदीप कुमार क्या लिखते हैं, अखिलेश यादव जी से पूछ लेते कि क्या वो सपा का विलय बसपा में करने को तैयार हैं।
यहाँ शेख फारूक लिखते हैं, क्या प्रदीप भाई गजब बात करते हो, आपको मालूम होना चाहिए कि सपा लोकसभा में देश की तीसरी बड़ी पार्टी बनी है। सैंतीस सांसद जीतने के बाद वहीं यूपी विधानसभा में सौ से ज़्यादा विधायक हैं। रही बात बसपा की, तो लोकसभा में शून्य सीट है, यूपी विधानसभा में एक सीट है। अब आप बताओ किसका किसमें विलय होना चाहिए। और ट्वीट है, वैसे बसपा की हैसियत क्या है राजनीति में। एक और ट्वीट है, बसपा कब से अंबेडकरवाद हो गई, वो तो ब्राह्मणवाद पार्टी है। हाँ, मान्यवर कांशीराम जी की बसपा ज़रूर अंबेडकरवादी थी, आज की बसपा नहीं है। एक और ट्वीट है, ये खुद समाजवादी है, यादवों को समझाने की बजाय दलित समाज के लोगों पर ज्ञान देता है, पहले यादवों में बाबा साहेब की अलग जगाइए भाई। एक और लिखते हैं, वो बसपा को सपा में विलय की बात कर रहा है, कभी तो सही से समझा करो, हमेशा उल्टा ही सोचते हो। दोस्तों एक प्रिंस से लिखते हैं, क्या भीमराव अंबेडकर पर बसपा ने पेटेंट करा लिया है? बाबा साहेब तो सबके हैं। और रही बात सपा की बसपा में विलय की बात, तो आज तो सपा बसपा से ज़्यादा मजबूत है। मुकेश लिखते हैं, देखो भैया ये जातिवादी आगे ही बढ़ता जा रहा, इसे अपने समाज से दूर करें, नहीं तो ये और जहर फैला देगा हमारे लीडर के खिलाफ। अंकुर ने लिखा, बहन जिसे पूछो सतीश चंद्र मिश्रा से पूछें अंबेडकरवाद को लेकर चलना है या फिर मनुवाद को। बीएसपी को बोलो अब एसबीएसपी और आरएलडी और अपना दल से तुलना करें। मिस्टर आंटी ने लिखा, सही कहा भाई, हंड्रेड परसेंट सहमत। बसपा को अपने सभी विधायकों और सांसदों के साथ इस मुद्दे पर बहन जी से चर्चा करनी चाहिए। जाटव साहब ने लिखा है, करेंगे ब्राह्मण भोज, बनेंगे अंबेडकरवादी, गजब की दोगलाई है। एक और लिखते हैं, क्या अंबेडकरवाद का ठेका सिर्फ बसपा ने ले रखा है? पीडीए में सब आते हैं, सबको साथ लेकर चलेंगे तो सत्ता में रहेंगे, वरना जनता सब समझती है, कोई किसी का ठेकेदार ना बने। आलोक कुमार ने लिखा है, समाजवादी पार्टी के आगे अब इस समय बीएसपी का कोई महत्व नहीं है, ये तो निषाद पार्टी एसबीसीपी से भी बहुत पीछे रही। शायद आपको मेरी बात गलत लगे, लेकिन जब तक जनता के बीच में नहीं जाएंगी बीएसपी सुप्रीमो, तब तक पार्टी का आगे आने में टाइम लगेगा। अनुपम मिश्रा लिखते हैं, दलितों को अखिलेश यादव को अपना नेता और सपा को अपनी पार्टी मान लेना चाहिए। तो लक्ष्मण यादव ने दोस्तों बोलने का लोगों को मौका दे दिया और लोगों की प्रतिक्रियाएं हमने आपको इसलिए सुनाई ताकि आपको दोस्तों ये मामला समझ में आए, क्योंकि लोग इसको लेकर अपना अपना पक्ष रख रहे हैं। अब बड़ा सवाल, सपा-बसपा का जब गठबंधन नहीं हुआ तो फिर विलय की बात कहाँ आ रही है? और अगर विलय होगा तो किस पार्टी का किसमें होगा, ये तय कौन करेगा? और लक्ष्मण यादव जी जो प्रोफेसर हैं, जो चिंतक हैं, जो समाजवाद विचारधारा से प्रेरित हैं, ज़्यादातर अखिलेश यादव के करीबी हैं, वो ये बात आखिर क्या सोच कर कर रहे हैं?
उन्होंने अपना संदर्भ क्लियर नहीं किया, लेकिन दोस्तों उनका जो संदर्भ है साफ तौर पर यहाँ दिख रहा है। बसपा के प्रदर्शन को देखते हुए लक्ष्मण यादव ने ये बयान दिया है। बसपा ने जो प्रदर्शन किया लोकसभा में, विधानसभा में, उसको देखते हुए यहाँ पर एक मत रख रहे हैं। ये मत रख रहे हैं सपा में बसपा का विलय हो जाए। अब दोस्तों यहाँ पर बड़ा सवाल हो रहा है, जो मायावती जी किसी से गठबंधन तक नहीं कर रही हैं, वो भला समाजवादी पार्टी में विलय क्यों करेंगी? और दोस्तों लक्ष्मण यादव जो खुद एक प्रोफेसर हैं, जानकार हैं, विद्वान हैं, लोग उनको सुनते हैं, समाज पर उनका प्रभाव है, उन्होंने आखिर ये बयान दिया क्यों? दोस्तों इससे पहले आपने देखा होगा नवीन कुमार जी जो लक्ष्मण यादव के ही साथी हैं, मायावती जी को क्या-क्या बोल रहे हैं। कह रहे हैं मायावती जी महल में बैठी रहती हैं, कुछ नहीं करती हैं, और इन लोगों ने बहुजन के वोट को ठगा है, बहुजन के ठेकेदार बनते हैं, करना वरना कुछ नहीं है। ये बयान नवीन कुमार का था। और आपने इससे पहले प्रोफेसर रतन लाल को भी सुना होगा। प्रोफेसर रतन लाल, प्रोफेसर लक्ष्मण यादव या फिर नवीन कुमार, ये सब साथी हैं। ये त्रिमूर्ति समझिए, ये तीनों में बड़ी गहरी दोस्ती कहिए, रिश्ता कहिए, और तीनों की विचारधारा भी एक ही है। रतन लाल जी अक्सर बहन जी को लेकर आलोचना करते रहे हैं। हालांकि आलोचना अच्छी बात होती है, लेकिन तो रतन लाल जो आलोचना करते हैं वो बहुजनों को सूट नहीं करता। एक आलोचना होती है स्वस्थ आलोचना, आलोचना होती है तंज मारना। तो यहाँ चाहे रतन लाल हों, नवीन कुमार हों, लक्ष्मण यादव हों, अब तीनों ने दोस्तों एक ही ट्रैक पर चलना शुरू कर दिया है। तीनों ने बहन जी की आलोचना करनी शुरू कर दी है। और जब से दोस्तों लोकसभा का चुनाव खत्म हुआ है, सिर्फ और सिर्फ बीएसपी पर ही बात हो रही है, मायावती जी को लेकर ही बात हो रही है, और सारे जो मुद्दे हैं बीएसपी में आके केंद्रित हो जाते हैं। और बड़ा सवाल, क्या सिर्फ मायावती जी ही ठेकेदार हैं? भाई मायावती जी ने गठबंधन नहीं किया तो लोगों ने कहा मायावती जी बीजेपी की बी टीम है, और गठबंधन कर लेती तो बीजेपी की बी टीम नहीं होती। देखिए मेरा जो जहाँ तक मानना है दोस्तों, कोई भी पार्टी किसी की बी टीम नहीं है। मैं किसी पार्टी को बीजेपी की बी टीम नहीं मानता हूँ। भाई बीजेपी क्या तोप है? बीजेपी किसी की भी हो सकती है क्या? सारी पार्टियां बीजेपी की बी टीम हैं? दोस्तों ये, ये लाइन अपने आप में गलत है, और मैं तो इसे बिल्कुल नहीं मानता हूं कि बीजेपी की बी टीम कोई पार्टी हो सकती है। और जो लोग समाजवादी पार्टी को बीजेपी की बी टीम कहते हैं वो भी गलत हैं, जो लोग बहुजन समाज पार्टी को बीजेपी की बी टीम कहते हैं वो भी गलत हैं, क्योंकि बीजेपी की बी टीम कोई भी नहीं है। हाँ, बीजेपी डरा धमका कर काम करे, दबा दे, ये आप कह दीजिए कि बीजेपी ने इसको दबाया हुआ है। अरविंद केजरीवाल को जमानत नहीं मिल रही है, सोरेन साहब को जमानत मिल गई है, तो बीजेपी का दबाव तो है, लेकिन बी टीम कहना दोस्तों सही नहीं है। अब लक्ष्मण यादव ने दोस्तों जिस तरीके की भाषा का इस्तेमाल किया, जिस तरीके से उन्होंने सपा-बसपा के विलय की बात कर दी है कि सपा में बसपा का विलय होना चाहिए, दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप लोग भी प्रतिक्रिया दीजिए, लिखिए लक्ष्मण यादव के इस बयान को आप कैसे देखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।